अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। अमूल्य रतन, अमूल्य रतन, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। सतयुग, जिसे हेवन, पैराडाइज, बहिश्त, स्वर्णिम युग, स्वर्ग आदि अनेकानेक नामों से हम पुकारते हैं, जिसका वर्णन अनेक ग्रंथों में भी किया गया है, इस कलयुगी दुनिया से बिल्कुल ही विपरीत दुनिया होगी। इस स्वर्णिम दुनिया में मनुष्य आत्माओं का एक दूसरे के साथ संबंध, संपर्क व कारोबार कैसे होगा, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा गहराई से समझेंगे। और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। तो सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
तो सब पिछले एपिसोड में हम बात कर रहे थे 14 जनवरी 1984 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक था डबल सेवाधारी स्वतः ही माया जीत। तो सब महावाक्यों में आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा हमें सतयुग की स्थापना के बारे में कुछ विशेष जानकारी दे रहे हैं। परमात्मा हमें बताते हैं कि अपने कल्प पहले वाले स्वर्ग के मर्ज हुए संस्कारों को इमर्ज करो तो स्वयं ही अपने को सतयुगी शहजादी व शहजादे अनुभव करेंगे। और जिस समय वह सतयुगी संस्कार इमर्ज करेंगे तो सतयुग की सभी रीति रस्म ऐसे स्पष्ट इमर्ज होगी जैसे कल की बात है। कल ऐसा करते थे, ऐसा अनुभव कर सकते हो। तो सब संस्कार इमर्ज होने से रीति रस्म भी स्पष्ट हो जाती है। तो सब इसको थोड़ा सा स्पष्ट करें।
परमात्मा हम सबको जब आत्मा का ज्ञान देते हैं, क्योंकि पूरे चक्र के अंदर आत्मा पार्ट बजाती आई है सतयुग से लेकर के अभी तक।
जी, जी,
सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग, कलयुग, चारों युगों में जो उसने पार्ट बजाया है, आत्मा के अंदर वो संस्कार सब भरे हुए हैं, रिपीटेशन की तरह जैसे लिपटते गए हैं। ये कार्य किया वो संस्कार लिपट गया, दूसरा कार्य किया वो संस्कार बन गया। तो परमात्मा कहते हैं इस समय संगम पर जब आपको अपना पूरा ही आदि मध्य अंत का ज्ञान है। तो ज्ञान के आधार से जब अपने आप आत्मिक स्वरूप में स्थित होकर के अपने पास्ट की ओर जाएंगे, पास्ट में पहले पहले जब हम सृष्टि के आदि में हम आए, परमधाम घर से जब आत्मा इस सृष्टि मंच पर अवतरित हुई और देव आत्मा के रूप में उसने पार्ट बजाया, वो संस्कार आत्मा के आदि काल के हैं, लेकिन पार्ट बजाते बजाते वो विस्मृति हो गई, वो मर्ज हो गया।
जी। जी।
अब परमात्मा कहते हैं इस समय ज्ञान के आधार से उन संस्कारों को इमर्ज करो कि मैं देवी देवता था।
जी।
और अगर वो संस्कार हमारे इमर्ज होते, स्मृति में आते हैं, जो पास्ट की बातें, जैसे कोई इस जन्म के पास्ट की बातें तो फट से आत्मा को याद आ जाती हैं, जो परमात्मा हम सबको पीछे की ओर ले जा रहे हैं।
बिल्कुल।
जैसे आजकल कई लोग हिप्नोटाइज करते हैं या आत्मा को ऐसे सुला करके उसके ऊपर ऐसे कुछ वहाँ पास्ट में ले जाते हैं उसको, तो परमात्मा भी हमको पास्ट में ले जा रहे हैं।
पास्ट लाइफ रिग्रेशन करते हैं। जी। जी।
कि इस संगम के समय पर आप बच्चों के अंदर रिकॉर्ड तो सारा भरा हुआ है, आत्मा के अंदर है सूक्ष्म शक्ति, लेकिन उसने ही पार्ट बजाया है।
जी।
एक जन्म लिया, फिर वो शरीर छोड़ा, दूसरा जन्म लिया, ऐसे 84 जन्म का रिकॉर्ड इसके अंदर भरा हुआ है।
जी।
अब इस संगम पर परमात्मा ज्ञान दे रहे हैं, तो उस आदि काल के संस्कारों को इमर्ज करो।
जी।
कैसे शहजादे शहजादी के रूप में स्वर्णिम दुनिया के अंदर जहाँ सब प्रकार के वैभव थे, प्रकृति सतो प्रधान थी, दूध घी की नदियाँ बहती थी, सोने के महल थे, तो वो दृश्य अपने इन आंखों के सामने जैसे इमर्ज हो रहे हैं। जब हम बुद्धि से उनको याद करते हैं, इमर्ज करते हैं, तो वो दृश्य आता है। और इसको इमर्ज करने के पीछे एक भाव है।
जी।
जब ये स्मृति आती कि मैं वो था और अब फिर से समय आया, फिर से वो बनना है, तो जब उसी को हमको वरना है, उसको ही हमें प्राप्त करना है, तो वो दिव्य संस्कार फिर से हमारे जीवन में आने लगते हैं।
हम्म। हम्म।
तो परमात्मा हम सबको इसलिए कह रहे हैं उनको इमर्ज करो, शहजादे शहजादी के, सतयुग के देवी देवताओं के संस्कार, ताकि वो इमर्ज होते ही आपकी चलन के अंदर वो रॉयल्टी आ जाएगी, वो दातापन के संस्कार बन जाएंगे। कैसे देवताएं देखते थे, कैसे चलते होंगे, कैसे बैठते होंगे, कैसे आपस में मिलते जुलते होंगे, कैसा उनका व्यवहार होगा।
जी।
तो परमात्मा हम सबको एक बहुत सुंदर ये विधि बता रहे हैं अपने संस्कारों को दिव्यकरण के लिए, अपने संस्कारों को दिव्य बनाने के लिए।
हम्म। जी।
विकारी संस्कार फुल फोर्स में है।
हम्म।
कलयुग के अंदर जो देह अभिमान के कारण हमारे संस्कार बन गए, वो संस्कार तो अभी बार बार इमर्ज हो जाते हैं, लेकिन देवताई संस्कार मर्ज हैं। उन देवताई संस्कारों को परमात्मा इमर्ज करा रहे हैं ताकि हमारे वो संस्कार दिव्यता के फिर से इस जीवन में आ जाए।
तो सब परमात्मा सतयुग की एक बहुत ही सुंदर परिभाषा हमें बताते हैं कि सतयुग का अर्थ ही है जो भी प्रकृति के सुख हैं, आत्मा के सुख हैं, बुद्धि के सुख हैं, मन के सुख हैं, संबंध के सुख हैं, जो भी सुख होते वह सब हाजिर हैं।
क्योंकि कलयुग में तो इन सुखों को हम जो भी ये देख रहे हैं, अभी अभी सुख है तो उसमें अभी अभी दुख है, क्योंकि इस समय उसके अंदर कुछ न कुछ स्वार्थ है, देहाभिमान, कोई न कोई विकार मिक्स हो गए। लेकिन जो आदिकाल की प्रकृति थी वो कितनी सुखदाई होगी, वहाँ के संबंध कितने अच्छे होंगे, वहाँ का व्यवहारिक जीवन कितना अच्छा हो, वो सुख को याद करो। तो परमात्मा हम सबको कह रहे हैं सतयुग माना जहाँ प्रकृति के संपूर्ण सुख हैं, सब प्रकार का वैभव है, क्योंकि प्रकृति सतो प्रधान है।
तो जब हम बात करते हैं मन का सुख, बुद्धि का सुख, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
जी, क्योंकि इस समय हम मन के सुख के पीछे क्या सोचते हैं कलयुग के अंदर, कि अगर हम ये चीज़ देखेंगे, मनोरंजन करेंगे, हंसेंगे, बहलेंगे, इधर जाएंगे, पिकनिक करेंगे, इसमें सुख है।
जी।
और ये सुख तो क्षणिक है, ये अभी अभी है, अभी अभी दुख की अनुभूति करा देता है।
बिल्कुल।
परमात्मा कहते हैं सतयुग का मन का सुख कैसा होगा, बुद्धि का सुख कैसा होगा, हर बात का व्यवहारिक सुख कैसा होगा, क्योंकि वहाँ पर किसी भी प्रकार का विकारों का संबंध नहीं है, किसी भी प्रकार का लेन देन कोई स्वार्थ भाव से भरा हुआ नहीं है। उस संस्कारों को अगर हम इमर्ज करते हैं सतयुग के, तो ये मन का सुख, प्रकृति का सुख, बुद्धि का सुख, खान पान का सुख, वो जो अविनाशी है, जिसके अंदर किसी भी प्रकार का दुख नहीं है, बीमारी नहीं है, उस सुख को इमर्ज करो। तो परमात्मा हम सबको सतयुग के अंदर ले जा रहे हैं।
जी।
जब प्रकृति सतो प्रधान होगी, पांचों तत्व सुखदाई होंगे, दासी के रूप में होंगे, उस समय के सुख को इमर्ज करो। तो क्या ये जो दुख की दुनिया है वो भूल जाएगी? लेकिन परमात्मा कहते हैं आपकी जो सतयुगी दुनिया थी वहाँ कोई दुख का नाम निशान नहीं था, उस सुख को इमर्ज करो।
जी। बिल्कुल। परमात्मा आगे कहते हैं कि जो भी आपको इस दुनिया में अच्छे से अच्छा दिखाई देता है, वह सब चीज़ें प्योर रूप में, संपन्न रूप में, सुखदाई रूप में वहाँ होंगी। चाहे धन कहो, तन कहो, मौसम कहो, सब प्राप्ति तो श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ है, उसको ही सतयुग कहा जाता है। एक बहुत अच्छे ते अच्छी सुखदाई संपन्न फैमिली समझो। वहाँ राजा प्रजा समान मर्तबे होते हुए भी परिवार के रूप में चलता है। यह नहीं कहेंगे कि यह दास दासी हैं, नंबर होंगे, सेवा होगी, लेकिन दासी है इस भावना से नहीं चलेंगे।
जैसे परिवार के सब संबंध, खुश मिजाज, सुखी परिवार, समर्थ परिवार, जो भी श्रेष्ठता है वह सब है। तो सब ये जो एक समानता की भावना है, इसको इस समय से कैसे लिंक करें?
संगम युग पर परमात्मा जो ये परिवार बनाते हैं, ईश्वरीय परिवार, दैवी परिवार, यहाँ पर भी देखो डिपार्टमेंट हिसाब से कोई धोबी घाट कर रहे हैं, कपड़े धो के दे रहे हैं, कोई भोजन बना करके दे रहे हैं, कोई किसी प्रकार की सेवा कर रहे हैं, वैरायटी है सब।
जी। जी। जी।
लेकिन इतने बड़े परिवार के बीच में ये तो नहीं कहते ये धोबी है, ये नाई है, ये बावर्ची है, कोई ऐसा टाइटल तो देते नहीं है।
जी।
एक परिवार है, परिवार के अंदर कोई कोई डिपार्टमेंट है, कोई कोई डिपार्ट, सब प्यार से एक परिवार के अंदर खा रहे हैं, रह रहे हैं, कोई भेद नहीं है।
हाँ जी।
तो परमात्मा कहता है जैसे संगम पर परमात्मा का ये दैवी परिवार है, ईश्वरीय परिवार है, ऐसे ही जो सतयुग का परिवार होगा, राजा रानी होंगे, प्रजा होंगे, दास दासी, सब कार्य तो होंगे, लेकिन एक फैमिली होगी।
जी।
कोई ये नहीं कहेगा ये दास दासी है, नौकर है, ये काम, कार्य अलग अलग हैं, लेकिन कार्य होते हुए भी भिन्नताएं नहीं है, समानता है, परिवार है एक, और परिवार में मिलजुल करके रहते हैं, इसलिए राजा माता पिता के रूप में है।
हाँ जी।
श्री लक्ष्मी श्री नारायण पूरी प्रजा के माता पिता हैं, इसलिए परमात्मा कहता है कि वहाँ पर किसी भी प्रकार का भेद नहीं है, सब आपस में फैमिली के रूप में रहते हैं।
जी।
और जितनी इस कलयुग के सुख के साधन आप इमर्ज कर सकते हो, यहाँ पर सुख है, यहाँ पर सुख है, उनका प्योर रूप, सतो प्रधान रूप, प्योरिटी है उसके अंदर, इम्प्योरिटी नहीं है, स्वार्थ नहीं है, कोई विकार नहीं है।
हाँ जी।
वो प्योर रूप में वो प्रकृति वहाँ सेवा करेगी और आपको सुख के साधन मौजूद कराएगी। सब प्रकार के सुख और वैभव वहाँ होंगे।
बिल्कुल। ऐसा परमात्मा कहते हैं कि दुकानों में भी खरीदारी करेंगे तो हिसाब किताब से नहीं, परिवार की लेन देन के हिसाब से कुछ देंगे कुछ लेंगे, गिफ्ट ही समझो। जैसे परिवार में नियम होता है किसके पास ज़्यादा चीज़ होती है तो सभी को बांटते हैं, हिसाब किताब की रीति से नहीं। सब इस कारोबार को थोड़ा सा स्पष्ट करें।
ये कारोबार आज तक भी कलयुग के अंदर भी हम लोगों का बचपन मुझे याद आता है।
जी।
हम गांव में जब रहते थे पारिवारिक जीवन में, तो मान लो किसी के खेत में मक्का अच्छी हो गई या किसी के खेत में कोई दूसरी सब्जी अच्छी हो गई, कोई फल हो गए, तो हम खरीद करके नहीं लेते थे। हमने उसको दिया, उसके घर में पहुंचा दिया, उसके घर में जो पैदावार हुई वो हमारे घर में आ गई। मान लो हमारे घर में दूध का अच्छा भंडार है, दूध की व्यवस्था है, दूसरे घर में दूध नहीं है, तो हमने उसको ऐसे ही दे दिया, गिफ्ट के रूप में जैसे दिया, मांगा नहीं, उसे पैसा नहीं लिया, रिटर्न नहीं लिया।
जी।
लेकिन उसको लगता है कि मेरे घर में उनके यहाँ से दूध आया तो उसके घर में जो चीज़ है वो हमारे घर में आ जाएंगी।
हम्म।
तो ये एक ऐसा परिवार की रीति से लेन देन है।
हम्म।
तो ऐसे ही जो सतयुग की व्यवस्था है, जो कारोबार है, उसको पैसा दे करके कोई चीज़ लेने की ज़रूरत नहीं है। फैमिली के रूप में जिसके पास जो चीज़ ज़्यादा है वो दूसरों को ऑफर करेगा, वो अपने आप उसके घर में जो होगा वो आपको दे देगा। तो ये लेन देन परिवार की लेन देन है, इसमें कोई भी धंधा ऐसा नहीं है जो पैसा दे करके कोई चीज़ खरीदी जाए।
जी
तो परमात्मा वहाँ की कार्य व्यवस्था के बारे में सुना रहे हैं।
बिल्कुल। वैसे परमात्मा हमसे कहते हैं कि संगम माना इकोनॉमी, सतयुग माना खाओ पियो उड़ाओ, इच्छा मात्रम अविद्या है। जहाँ इच्छा होती वहाँ हिसाब किताब करना होता, इच्छा के कारण ही नीचे ऊपर होता है। वहाँ इच्छा भी नहीं, कमी भी नहीं, सर्व प्राप्ति है और संपन्नता भी है, तो बाकी और क्या चाहिए। ऐसे नहीं अच्छी चीज लगती तो ज्यादा ले ली, भरपूर होंगे, दिल भरी हुई होगी। सब इच्छा का संपन्नता से क्या रिलेशन है, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
वास्तव में जहाँ पर संपन्नता होती, भरपूरता होती, वहाँ इच्छाएं होती नहीं है, क्योंकि सब कुछ तो है, संतुष्ट है आत्मा, प्रसन्न है, कुछ नहीं चाहिए उसको।
जी जी।
इच्छाएं वहाँ होती हैं जहाँ पर कमी होती है, जहाँ पर हम भेंट करते हैं, इनके पास ऐसा है तो मेरे पास भी होना चाहिए, तो वहाँ पर इच्छाएं हमारी जागृत होती हैं। परमात्मा कहता है सतयुग के अंदर देवताएं तो खाओ पियो मौज करो, कुछ भी कमाने की चिंता नहीं है, खर्च करने की चिंता नहीं, और इतनी प्रकृति भरपूर किया हुआ है, सब साधन है, सब सुविधाएं हैं। अब आबादी ही इतनी छोटी है, थोड़ी है। सतयुग की आबादी 9 लाख से शुरू हो रही है, आज तो करोड़ों में आबादी फैली हुई है।
हाँ जी।
साधन की कमी है, सुविधाओं की कमी है, और फिर इस खींचातान कितनी है, देह मान के कारण मेरा मेरा कितना सारा बंटवारा होता जा रहा है।
जी।
एक फैमिली के पास जो आज 10 एकड़ 20 एकड़ ज़मीन होती थी, एक लैंडलॉर्ड किसान कहलाता था, आज उसके पास भी टुकड़े हो गए, परिवार बट गए, बढ़ गए, और बढ़ने के कारण एक एक टुकड़ा लोगों को मिला। तो वहाँ पर भेंट है, वहाँ इच्छाएं हैं कलयुग के अंदर।
हाँ जी।
सतयुग के अंदर सब प्रकार की भरपूरता है, परिवार छोटा है, छोटा परिवार वैसे भी कहते हैं सुखी परिवार, तो वहाँ पर सब संपन्नता होने का इच्छा मात्रम अविद्या स्थिति है।
बिल्कुल।
परमात्मा इस समय हम सबको इकोनॉमी सिखा रहे हैं, क्योंकि जितना हम कम से कम खर्चा करेंगे उतना हम भरपूरता का अनुभव करेंगे। अगर हम फिराक दिली से खर्चा करने लगेंगे, ये चाहिए ये चाहिए, इच्छाएं हमारी बढ़ती जाएंगी। परमात्मा कहते हैं जहाँ इच्छाएं ज़्यादा होती वहाँ हिसाब किताब रखना पड़ता है, भाई इतना खर्च करना इतना नहीं करना।
सतयुग के अंदर तो कितना भी खर्च करो इतना भरपूर है, तो वहाँ कोई हिसाब किताब रखने की जरूरत नहीं है, वहाँ सब इच्छा मात्रम अविद्या स्थिति है।
जी। जी।
इसलिए संगम से हम सतयुग की भेंट नहीं कर सकते।
हाँ जी।
संगम अभी चल रहा है कलयुग और सतयुग के बीच का समय।
जी।
इस समय जितना हम अपने संकल्पों को, अपने कर्मों में जो खर्चे हैं उनको हम बचा सकें, इकोनॉमी कर सकें, वो हमारा भविष्य प्रारब्ध बन जाएगा। तो परमात्मा हम सबको संगम पर इकोनॉमी सिखाते हैं।
हाँ जी।
लेकिन सतयुग आते ही इतनी भरपूरता, इतनी संपन्नता है जो वहाँ इकोनॉमी करने का सवाल ही नहीं है।
जी।
इसलिए वहाँ की भेंट हम यहाँ से नहीं कर सकते।
जी।
परमात्मा हम सबको कहते हैं इच्छा मात्रम अविद्या की स्थिति जो है वो भरपूरता के आधार से है, क्योंकि बहुत कुछ है वहाँ, संपन्न है सब कुछ, किस चीज़ की इच्छा करने की जरूरत, सब तो प्राप्त है। तो इसलिए संगम पर कई प्रकार की इच्छाएं व्यक्ति की हैं। परमात्मा वहाँ कह रहे हैं इच्छा मात्रम अविद्या स्थिति बनाने का पुरुषार्थ करो, इकोनॉमी से चलो, लेकिन सतयुग के अंदर ये नेचुरल स्थिति बन जाएगी।
जी, सतयुग के अंदर इस स्थिति को बनाने की आवश्यकता ही नहीं है।
संकल्प भी नहीं है और इच्छाएं हैं ही नहीं।
जी जी जी। सब अभी अक्सर ऐसा होता है कि इंसान को इच्छा होती है, तो एक चीज़ होती है कि मुझे इस चीज़ की इच्छा है, दूसरा है कि लोभ वृत्ति है, दोनों में क्या अंतर है?
लोभ से फिर हम कुछ न कुछ गलत करने लगते हैं। इच्छाएं हैं, उन इच्छाओं की पूर्ति के लिए कई प्रकार के गलत कर्म हो रहे हैं, जिसको हम भ्रष्टाचार कहते हैं।
जी।
परमात्मा कहता है भ्रष्टाचार कहाँ हो रहा है? जहाँ इच्छाएं व्यक्ति की बढ़ रही हैं, ये चाहिए, ये चाहिए, ऐसा साधन हो, ये होना चाहिए, तो वहाँ पर ये लोभ वृत्ति प्रवेश हो रही है। इच्छाओं के आधार से लोभ बढ़ता जा रहा है व्यक्ति का, और लोभ के कारण वो गलत कार्य कर रहा है।
हम्म।
उस चीज़ की उपलब्धि के लिए उसको कई पाप करने पड़ते हैं। तो परमात्मा हम सबको कहते हैं जब इच्छाएं कम कर दो, हमारा बड़ा एक अच्छा स्लोगन है, इच्छाएं कम कर दो तो समस्याएं कम हो जाएंगी।
जी।
जो आज दुनिया के अंदर अनेकानेक समस्याएं हैं उनका कारण है व्यक्ति की इच्छाएं बढ़ती जा रही हैं, और इच्छाएं ही लोभ वृत्ति है वास्तव में इच्छाएं ही लोभ वृत्ति, जो आज बहुत विस्तार हो गया है। और उसका भी एक कारण है कि दूसरों से व्यक्ति भेंट कर रहा है, इसके पास इतना है तो मेरे पास क्यों कम हो।
जी।
कलयुग के अंदर व्यक्ति इच्छाओं के पीछे भाग रहा है, मिलता कुछ नहीं है, फिर प्राण निकल जाते हैं।
बिल्कुल।
तो परमात्मा हम सबको कहते हैं बच्चे इस संगम के समय पर अपनी स्थिति ऐसी बनाओ, जो है जितना है बहुत कुछ है, हम किसी से भेंट नहीं करते, हमको जितना मिला वो बहुत बड़ा मेरा भाग्य है।
जी।
उस स्मृति से हम अपनी इच्छा मात्रम की स्थिति बना सकते हैं, और सतयुग में तो नेचुरली हो जाएगा।
जी। बिल्कुल भाई साहब। आगे बढ़ते हैं महावाक्यों में, तो परमात्मा आदरणीय दादी जानकी जी से बात करते हुए कहते हैं कि आप सभी को नाम का दान देते हो, नाम का दान क्या है? आपका नाम क्या है? नाम का दान देना अर्थात ट्रस्टी बनकर वरदान देना। आपका नाम लेते ही सबको क्या याद आएगा? सेकंड में जीवन मुक्ति, ट्रस्टी बनना। यह आपके नाम की विशेषता है, इसलिए नामदान भी दे दो तो किसका भी बेड़ा पार हो जाएगा। कि नामदान देने से बेड़ा पार कैसे होता है?
दादी जानकी, जब जानकी शब्द आता है तो राजा जनक से बाबा इनकी भेंट करते हैं।
जी। जी।
राजा जनक की दो विशेषताएं दिखाई हुई हैं भक्ति के अंदर, शास्त्रों के अंदर, कि राजा जनक राजाई के बीच में रहते हुए भी ट्रस्टी और विदेही थे।
जी।
उनकी स्थिति ऐसी थी, विदेही, कोई भी चीज़ उनको आकर्षित नहीं करती थी और सब कुछ संभालते हुए भी उसमें ममत्व तो नहीं था और ट्रस्टीशिप की भावना थी, ईमानदारी थी।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं आपके नाम से ही लोगों का बेड़ा पार हो सकता है। जनक जो नाम है, जानकी जो नाम है, इस नाम से ही कई आत्माएं ट्रस्टी बन जाती हैं। दादी खुद ट्रस्टी होकर के रही, खुद उनको उनका इतना अभ्यास रहा जो एक सेकंड में ऐसे दृष्टि देते देते विदेही हो जाते थे, सब संकल्प शांत हो जाते थे। और इतनी सब कारोबार संभालते हुए कहीं पर भी ये नहीं कहा ये मेरा है, सब संभाला, परमात्मा के कार्य को इतना आगे बढ़ाया, देश विदेश में इतनी सेवाएं की, 140 देशों में सेवा केंद्र स्थापित करने के वो निमित्त बने, लेकिन कहीं पर भी ये नहीं कहा ये मेरा सेवा केंद्र है, ये मेरा स्थान है।
जी। जी।
इतना ट्रस्टीशिप की जो भावना थी, परमात्मा कहता है आपकी जो स्थिति है उस स्थिति से आपके नाम से भी लोगों को सीखने को मिलेगा, उनका बेड़ा पार हो जाएगा। अगर नाम दान दे दो, माना आप उनको भी अपने समान जनक की तरह बना दो, ताकि उनको सेकंड में जीवन मुक्ति मिल जाए और विदेही स्थिति का वो अनुभव करें। दादी जानकी जी का एक बहुत सुंदर स्लोगन था, पहले से ही वो कहती थी देश विदेश में जहाँ सेवाएं करने गई, सफ़ेद कपड़ा, खीसा माना जेब खाली, और मैं हूँ मुल्क की मालिक।
जी।
माना इतनी बेफिक्र बेपरवाह बादशाह थी, दो कपड़े दो ड्रेस लिया और देश विदेश में सब जगह भ्रमण करके सेवा करके आ गई। न पैसा चाहिए, न कोई का मान सम्मान चाहिए, जो है जैसे जो साधन थे उसमें इतनी सेवाएं की, इतनी त्याग वृत्ति से सेवाएं की। इसलिए दादी बेगमपुर के जैसे बेफिक्र बादशाह थी।
जी।
बाबा ने, शिव बाबा ने उनको टाइटल दिया था रमता योगी।
हाँ जी।
कभी यहाँ है, कभी कहीं है, कभी कहीं है, किसी स्थान को उन्होंने अपना स्थान ये नहीं कहा ये मेरा स्थान है। इसलिए परमात्मा कहते हैं आप अपने नाम का भी दान करो तो लोगों का बेड़ा पार हो जाएगा।
और इसीलिए परमात्मा ने कहा कि नाम की नैया द्वारा भी पार हो जाते हैं।
और कुछ समझ में ना भी आए, लेकिन शिवबाबा शिवबाबा भी कहा तो स्वर्ग की गेट पास तो मिल जाती है।
कलयुग में वैसे भी कहते हैं भगवान का नाम लेने से मुक्ति मिल जाती है, नामदान।
हाँ जी।
और नामदान के लिए बहुत सी मान्यताएं बनी हुई हैं। तो परमात्मा हम सबको कहते हैं कि आप बच्चे सिर्फ उनको नाम का दान दे दो।
जी।
अगर कोई शिवबाबा शिवबाबा भी कहेगा तो उसको सतयुग के गेट पास मिल जाएगी, क्योंकि शिव बाबा तो सतयुग की स्थापना करने वाले हेवनली गॉड फादर हैं।
जी।
बाबा को, शिव परमात्मा को जिसने पहचान करके एक बार भी कह दिया मेरा बाबा, उसको सतयुग की गेट पास मिलनी ही है।
बिल्कुल।
इसलिए परमात्मा कहते हैं नाम दान का कलयुग में बहुत बड़ा महत्व है।
जी।
इसलिए और कुछ न करो लेकिन नाम ले लो। अंत समय में अगर प्रभु का नाम याद आ जाएगा तो उसकी गति सदगति हो जाएगी। तो परमात्मा अपने बच्चों को कहते हैं कि इसका दान करो, शिव बाबा का सबको परिचय दो, वो शिव बाबा को पहचान लें और दिल से कहें मेरा बाबा, तो गेट पास मिल जाएगा सतयुग का।
इसीलिए कहते हैं अजामिल जैसे पापियों का भी परमात्मा उद्धार कर देते हैं।
नाम से ही उद्धार हो जाता है।
जी बिल्कुल भाई साहब, आज हमने बहुत ही गहराई से स्वर्ग की कारोबार कैसे चलती है, कैसे वहाँ आपसी संबंध संपर्क में हम मिलजुल कर रहते हैं, उसको बहुत ही विस्तार पूर्वक समझा। तो सब स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि सतयुग वह है जहाँ प्रकृति के, आत्मा के, मन के, बुद्धि के और संबंध के सर्व सुख सदा हाजिर हैं। परमात्मा ने कहा कि सतयुग में राजा और प्रजा के मर्तबों में अंतर होने के बावजूद भी एक दूसरे के प्रति ऊंच नीच की वैर भावना नहीं होती, सदा एक दूसरे के प्रति परिवार की भावना होती है। परमात्मा ने कहा कि जहाँ इच्छा है वहाँ कारोबार में हिसाब किताब रखना पड़ता है। सतयुग में सभी इच्छा मात्रम अविद्या है और इसीलिए सभी सर्व प्राप्ति संपन्न है। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है amulyaratna@godlywoodstudio.org। अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाजत। ओम शांति।
मुख्य सार, सतयुग के सभी रीति-रस्म स्पष्ट कब होंगे? स्वर्ग में मर्ज हुए संस्कारों को इमर्ज करो तो सभी रीति-रस्म भी इमर्ज होंगे। सतयुग का अर्थ और अनुभव, जो भी सुख हैं, प्रकृति, बुद्धि, मन व संबंध, वो सभी चीजें प्योर, संपन्न और सुखदाई रूप में होंगी। हम नहीं, हम आत्माएं कहो, इससे कभी भी उल्टा नशा नहीं आएगा। और कुछ समझ में न भी आए, सिर्फ शिवबाबा शिवबाबा भी कहा तो स्वर्ग की गेट पास मिल जाती है।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, 307510, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है amulyaratan@godlywoodstudio.org। इस श्रृंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।